तो आज हम रिव्यू कर रहे हैं तो आज हम रिव्यू कर रहे हैं तो आपने नहीं देखा तो आई बटन में लिंगा रहा हुगा बाद देख सकते हैं तो जिनकी यह बाइक है वो है आदी भाई हमारे अदी भाई हेलो बोल दो पब्लिक को तो क्या हाल है आपके तो यह बता अपने बाइक कभ ली थी यह मैं अच्छा किने लिए आपने काफी चला ली इतने कम दिनों में इनके साथ कभी ओनर्शिप रिव्यू भी लेंगे बाक में आपको 300 mm के डिस्क मिल जाएंगे पीछे 230 mm के और इसमें आपको डोल चैनल यह बिएस आता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको वही बेसिक सा आता है मैंने कई बार दिखा रहा है आपने देखा यह समय यह आता है आर सी 390 में भी यह आता है बाकी क्वालिटी काफी बढ़िया है ब्लैक कलर यह बहुत बढ़िया लग रहा है अब जो है में चीज अब इससे चला के देखते हैं तो सबसे बेले में बात करना चाहूंगो यहां पर जो हमें दिख रहा है वह है इसका डैश्वोड इसका डैश्वोड सिमिलर ही है हर एक KTM RC बाइक से तो 125 इसके सेटिंग पोजिशन है इंजिन इसमें आपको 199.5 मिलता है सिंगल स्लेंडर लिक्विड कूल जो कि पाउर प्रट्यूस करता है 24.6 भी एच्पी एंड 19.1 अनव टॉर्क परफॉर्मेंस इस इंजिन से काफी बढ़िया है परफॉर्मेंस में कोई दिकत में इतना अल्टिमेंट और रिफाइंड इंजिनाना मज़ा ही आयाता है और इसकी एक्जास्ट के साउंड यार बहुत ही बढ़िया इसमें अगर माईलेश की बात करूं देखो यहां पे तो माईलेश इखार है 30 के MPL का बट मुझे लगता इतना मिलता हौगा क्योंकि जटना शो करता हो इतना तो पॉसिबल है नी पॉहंड़ माईलेश की माईलिश देपाती होगी और काफी अच्छी चलाओगे तब जाके 30 मुझेल का बहुत मुझेंज आपको मिलता होगा अब सब्सक्राइब करों तो इसमें आपको बहुती आता है वह नेक्स लेवल होता है और कॉर्णर पर जितने आप लीन करना चाहिए आप कर सकते हो बहुत ही बढ़िया लगता है जैसे हम बंप पर भी जाएंगे तो बिल्कुल भी कमफरडेवल यह नहीं होगा बंप पर बहुत ही जाद दिक्कत होती है कर यह तो नॉर्मल कि बाइक चलाने होती है इसका हैंडल बार भी काफी नीचे है जो सीट के कुछनिक बहुत ही हाड है अपने वाली बाइक लिए तो कमफर्ड के लिए तो मुझे लगता आपने लिए होगी और यहीं पर मैं कंपेर करो इसके कॉम्पेटिशन के सीट से वह है आरवन फाइव कुछनिक काफी जादा और काफी कमफरडेवल सीट जो इसकी बने समें स्टील प्रैल स्ञआए हम वह बहुत ही मतला तो बहुत ही बड़िया ब्रेक्स है पीछे के अब फ्रेंट के देख लेते हैं इसका एक बार 0-60 कर लेते हैं बहुत ही कोई भाई बहुत ही कोई बहुत ही बढ़िया अब 0-100 कर लेते हैं फिर्णुक्र ए कि में को कि मंज़ी आ गया मजही आ गया फैसाब अल्टिमेट इसमें वाइब्रेशन यार बहुत जाद है फ्रेंट में थोड़ी वाइब्रेशन आप यहां पर आपके थाइस वाइब्रेशन फील हो रही है और मैं यह बात नहीं कर रहा है अगर मैं हाईयर आर्पिम पर चलाओंगो तभी आपको इतनी फील होगी लोगार आ में लुक दिखायता हूं तो बाइक कुछ ऐसी दिखती है देखने सामने से लोक्स इसके बहुत ही बढ़िया है इसमें आपको प्रेंट में वही डूल प्रोजेक्टर साथ है और देखने बहुत ही बड़ी लगता है और यह वन अफ मैं फेविट पेंट स्कीम है ब्लैक कल कि आप में से कही लोग पूछ रहे थे कि के टी मर्सी में साधी में लड़कियां कैसे बेटेंगी तो आज हम आपको प्रैक्टिकल करेंगे तिखाएंगे कि कि अब कर दो चलो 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 कि अब है कि है कि कि कि